तो देखे इसमें सिर्फ बेस आएगा ठीक है एलो एवरिवन आप सभी का सौगत है अपने यूटूब चैनल पर तो जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं हमेरे पास 355 का ओडियो एंप्लिफायर है तो इस ओडियो एंप्लिफायर में हम लो पास बेस फिल्टर लगाने वाल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन जरूर दबाईए ठीक है तो जैसे कि हम कुछ दिनों पहले कुछ इस तरीके से हमने यहां पर सर्किट बनाया था तो यह सिंगल पावर बेस फिल्टर है ठीक है तो यह में सिर्फ बारावट कनेक करने पर यह जो है पू पुरी लिंक में description में दे दूगा और I button पे भी दे दूगा वहां से भी आप देख ले सकते हैं ठीक है तो इसे amplifier में लगाने के लिए हम इस तरीके से PCB में connect कर दिया है ठीक है तो यह इस तरीके से यह जो है वारिरिंग है इसकी ठीक है तो इसके जो है ग्राउंड के लिए common और यह जो है पॉजिटिव और यह सबूफर आउट के लिए ठीक है और यह ऑडियो इन के लिए तो देखे कैसे लगाना है तो सबसे पहले में इसमें speaker कौन सा है हम select कर लेंगे और उसके साबसे हम इसमें module लगा देंगे तो यहाँ पर मेरे पास speaker है जो speaker मैंने connect कर दिया है amplifier को तो इसमें on करके मैं इसमें से देखूंगा volume पर की audio कौन सा इसको लग रहा है तो जैसे कि यह जो audio wire है तो यहाँ पर जो audio आ रहा है ठीक है तो जो module से audio आ रहा है हम इस पर लगाने वाले हैं पर हम एक side पर लगाने वाले हैं और एक side पर हम यहाँ पर stereo convert करने वाले हैं तो जैसे कि मैं यहाँ पर wire निकालता हूं तो यह जो है हमारा यह speaker का wire है ठीक है तो यहाँ पे हम subwoofer लगाएंगे तो इसे मैं off कर देता हूँ तो subwoofer जो हमारा जो module है module का subwoofer out है यहाँ पे तो इसे हम यह इस volume पे लगा देंगे तो यहाँ पे इस तरीके से subwoofer का wire लग चुका है ठीक है तो अभी हम यह जो है audio का wire निकाले थे और हम दूसरा भी निकाल देंगे हम क्योंकि हम दूसरे side पर हमें stereo convert करना है तो जैसे कि यह subwoofer के लिए एक speaker बन चुका है और यहाँ पे दूसरे speaker पर हमें यह दोनों stereo को convert करना पड़ेगा एक pair तो जैसे कि यहाँ पे जो है मैंने 4.7UF 50V के दो capacitor लिया है कुछ इस तरीके से तो हमने क्या किया है यहाँ पे जो है middle का wire लिया है इसको हम common कर दिया है तो यह रहेगा यह जो stereo convert होगा single में ठीक है तो यहाँ पे हम left और right लगा देना है यहाँ ठीक है तो देखें तो यह audio यहाँ पे लगाएंगे और उसके साथ साथ हम यह जो subwoofer में जाने वाला है left और right यह भी लगा देंगे तो देखें यहाँ पे जो है audio आ रहा है audio दोनों कैपिस्टर पर जा रहा है और जो middle का wire है यहाँ से हमारा एक common बन चुका है तो यह हम लगाएंगे दूसरी सेट पर तो यहाँ पे stereo audio आएगा तो इस तरीके से हो चुका है यहाँ पे तो अभी हमारे wire बचे है power के लिए तो जैसे कि हमारा जो है subwoofer filter है उसको हम power देना पड़ेगा तो power है हमारा 12 volt तो 12 volt हमें यहाँ पे जो मोडूल पर जो 7805 लगा होता है इस तरीके से तो यहाँ पे जो है 7805 यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगा हुआ है देखें तो यहाँ पे जो है हमें input पर 12 volt मिलेगा तो इसे हम लगाएंगे तो सबसे पहले इसमें मैं चेक कर लेता हूं 12 volt कहां मिल रहा है तो इसे यहाँ रख देता हूं और इसे power on कर देंगे और इसे कहीं पर भी common लगा देंगे और यहाँ पर हम इसका जो बारावल्ट इन हो रहा है यहाँ पर स्वीच है इसका तो देखें यहाँ पर बारावल्ट आ रहा है तो यह हम बारावल्ट पर लगा देंगे तो इस तरीके से यह जो है power का वायर लग चुका है अभी यहाँ पर हम ground लगाएंगे तो ground हम यहाँ पर वाल्यूम के जो तीन नंबर की पीन है वहां पे भी लगा सकते हैं और जो 7805 का जो मिडल का वायर है वहां पे भी लगा सकते हैं तो यहां पर मैं यहां पर लगा देता हूं कि तो एक ग्राउंड हमारा कॉमान है तो कोई भी चलेगा तो देखें इस तरीके से इसकी वायरिंग कंप्टीट हो चुकी है ठीक है तो इसे मैं ऐसे रख देता हूं यहां पर अभी मैं पावर और आन करता हूं और इसका जो परफार्मेंस से कैसा है वो देखेंगे तो इसे पावर आन कर देता हूं कर देकी आप बदेता है तो देकिन अपैसल आन कर आए तो कि तू कि व थे तू तू मुपफ तू कि तू तू कि तू कि तू क। तो देखें यहां पर श्री बेस आउटउट आएगा श्रीव बेरियेशन आएगा अद्यो नहीं आएगी तो दूसरे स्पीकर पर है वह ओडियो आएगा तो देखें इसे में निकाल देता हूँ है कि तो दुसरी साइड भी चेक कर लेंगे हम यहाँ पें पर अपर अच्छे से आवाज आ रहे हैं तो यहाँ पर खुलके आवज पर जो है जब लगा सकते हैं तो इस तरीके से हम लोग पास बीह भार लगा सकते हैं तो वीडियो कैसे लोगा कमेंट करके ज़रूर 55 दर पशसंद थो लॉडियों कि यह और चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब जरू किजए, थैंक यू गाइस